दोस्तों, क्या आपने axis bank का credit card लिया है और उसका पिन जनरेट करना चाहते हैं तो बिल्कुल सही जगह पे आए हैं, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि axis bank का जो credit card होता है उसका हम पिन कैसे जनरेट कर सकते हैं, वो भी एकदम आसान तरीके से। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो जल्दी से हमारे इस technical mahtab YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर करें, ताकि आगे भी ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस, ऐसी नॉलेजेबल वीडियोस आप तक पहुंच सके। कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगली वीडियो किस टॉपिक पे चाहते हैं वो भी कमेंट में मेंशन ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, आइए।
दोस्तों, सबसे पहले आप axis bank का जो ऑफिशियल ऐप है एक्सिस मोबाइल, वो ऐप आप प्ले स्टोर से जाके डाउनलोड करें। उसके बाद लॉगिन करें। लॉगिन करने के लिए आपको एमपिन डालना होगा, तो यहाँ पे हम एमपिन डाल देते हैं। ये हो गया। अब हमें जाना होगा सर्विस वाले ऑप्शन पे, ये रहा सर्विस। उसके बाद हम क्रेडिट कार्ड्स पे क्लिक करेंगे। उसके बाद न्यू विंडो ओपन होके आएगी। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे कि कंट्रोल सेंटर जो है राइट साइड में कॉर्नर पे, तो इस पे क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पे देखिए दोस्तों, सेट पिन का ऑप्शन शो हो रहा है, तो इस पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको पिन सेट करने के लिए सेंड OTP पे क्लिक करना होगा। फिर यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको एक मैसेज मिलेगा जिसमें OTP होगा, वही OTP आपको यहाँ पे डाल के वेरीफाई करना होगा। वेरीफाई होने के बाद आप यहाँ पर अपना एक नया पिन बनाएं। जो भी आप पिन डालना चाहते हैं वो आप डाल दें, लेकिन याद रखें दोस्तों, पिन चाहे आप जो भी डालें वो आपको याद होनी चाहिए। खैर, पिन डालने के बाद आप यहाँ पे कंफर्म पे क्लिक करें। उसके बाद ये देखिए दोस्तों, पिन सेट हो गया।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपको पिन सेट करने में कोई भी इश्यू आ रही है, कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगली वीडियो किस टॉपिक पे चाहते हैं वो भी कमेंट में मेंशन ज़रूर करें। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जिन लोगों को परेशानी हो रही हो, वो पिन जनरेट नहीं कर पा रहे हो, उन्हें ये शेयर ज़रूर करें ताकि उन्हें भी मदद मिल सके। मैं मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।